Myself Akansha and today's my topic is heat and temperature और जिसे हम थर्मोडायनामिक्स भी बोलते हैं। तो सबसे पहले heat क्या होती है? heat मतलब ऊष्मा एंड टेम्परेचर तो सबको पता है, तापमान। तो heat क्या है? heat बेसिकली एक टाइप की एनर्जी है जिसके बहुत सारे सोर्सेज है, जैसे कि सन, फायर और भी बहुत सारे सोर्सेज है जिससे हमें heat मिलती है। तो सबसे पहले हम heat को मेज़र किसमें करते हैं? एसआई यूनिट में मेज़र करते हैं, जिससे हम बोलते हैं जूल, और जो सीजीएस यूनिट में हम उसे मेज़र करते हैं उसे बोलते हैं कैलोरी। तो इस टॉपिक से, heat टॉपिक से सबसे पहले क्वेश्चन तो यही बनता है कि heat को मेज़र किस इंस्ट्रूमेंट से किया जाता है। तो ऊष्मा को किस यंत्र से मापा जाता है? Heat is measuring by which instrument, that is calorimeter. उसके बाद आता है सामाय साम्यावस्था मतलब इक्विलिब्रियम। सपोज दैट कि हमारे पास एक रॉड है आयरन की, लोहे की एक रॉड है, जिसके एक साइड पे हमने आग जलाई है। तो क्या होगा कि हम दूसरे वाले पॉइंट पे कुछ टाइम बाद देखेंगे कि हमें ना वो भी गरम गरम फील होगा। क्यों? क्योंकि जबकि हमने आग तो यहाँ जलाई है, तो फिर हमें यहाँ पे heat फील की हो रही है, क्योंकि जो heat होती है वो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ फ्लो करती है। मतलब यहाँ पे हमने आग जलाई हुई है तो यहाँ का टेम्परेचर जल्दी हाई हो जाएगा, लेकिन वहाँ का टेम्परेचर तो फिर भी लो ही था। तो heat क्या होगा कि heat ट्रांसफ़र होगी हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ। उसके बाद जैसे पानी जो होता है वो हमेशा फोर डिग्री सेल्सियस के बाद अगर हम उसे फोर डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा गर्म करते हैं तो वो इवेपोरेट होना स्टार्ट हो जाता है हल्का हल्का, बट वो हमें अपनी आंखों से नहीं दिखता है। जब वो ज़्यादा इवेपोरेट होता है, जब ज़्यादा टेम्परेचर पे ज़्यादा इवेपोरेट होता है, हमें वो सिर्फ तभी पता चलता है कि हाँ पानी अब ऊपर उड़ रहा है। ऐसा नॉर्मली होता है ना कि कहीं पे भी मान लो हमने आधा ग्लास पानी डाल दिया फर्श पे, कुछ टाइम बाद हम देखते हैं तो वहाँ पे पानी नहीं होता है, क्योंकि वो धीरे धीरे करके इवेपोरेट हो जाता है, लेकिन हमें वो दिखता नहीं है। वही है कि अब अगर हम फोर डिग्री सेल्सियस से लेके पंद्रह डिग्री सेल्सियस तक के बीच में पानी को अगर गर्म करते हैं तो उसमें क्या-क्या होता है? तो सबसे पहले उसका जो आयतन होता है मतलब वॉल्यूम, तो सबसे पहले जो उसका आयतन होता है वो पहले तो बढ़ेगा लेकिन बाद में धीरे धीरे कम हो जाएगा। वहीं जो उसका घनत्व होता है वो पहले तो कम होगा लेकिन फिर बाद में वो भी बढ़ जाएगा। तो बेस ये दोनों चीज़ एक दूसरे के एकदम अपोजिट है। जैसे देखो आयतन पहले बढ़ा और यहाँ पे घनत्व पहले कम हो गया और फिर बाद में ये कम होगा और ये बढ़ गया, दोनों एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट है। अब डेंसिटी से क्वेश्चन बनता है कि हम डेंसिटी को मेज़र किस चीज़ से करते हैं, किस इंस्ट्रूमेंट से हम डेंसिटी यानी कि घनत्व को हम मापते हैं, तो होता है हाइड्रोमीटर।
एक क्वेश्चन और बनता है डेंसिटी से मतलब और भी क्वेश्चंस बनते हैं कि किस तत्व का घनत्व सबसे अधिक है, मतलब कौन सा ऐसा मेटल है जिसकी डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है। तो सबसे पहले तो कि जिसकी डेंसिटी जितनी ज़्यादा होगी ना, उसका वज़न उतना ही ज़्यादा होगा। तो सबसे हैवीएस्ट है ऑस्मोसम, ये सब पूरी हमारे सोलर सिस्टम का सबसे हैवीएस्ट मेटल है और इसी की डेंसिटी सबसे ज़्यादा है। वहीं अगर हम इसका घनत्व जिस तत्व का सबसे कम है उसकी बात करें तो उसमें आता है लिथियम, जो कि सबसे हल्का है। तो डेंसिटी सबसे कम किसकी है? लिथियम की। सबसे हल्का क्या है? लिथियम। सबसे भारी मेटल कौन सा है? ऑस्मोसम। और डेंसिटी सबसे कम किसकी है? ऑस्मोसम की। उसके बाद आता है कि तापमान को हम मापते कैसे, किस चीज़ से हैं, हम टेम्परेचर को किस किस चीज़ से नापते हैं। तो बेसिकली आता है डिग्री सेल्सियस में, जिसे हम सेल्सियस लिखते हैं बाद में किसी भी टेम्परेचर के बाद। फ़ारेनहाइट एफ, जो हमारा मोस्टली हम बुखार जो मापते हैं ना, जो डॉक्टर हमारा बुखार में चेक करते हैं, वो करता है फ़ारेनहाइट में। उसके बाद कैल्विन और और भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन हमारे बेसिकली यही तीन टॉपिक हैं जो मेन हमारे काम के हैं। तो सबसे पहले कि टेम्परेचर में जो टेम्परेचर होता है उसकी एसआई यूनिट क्या होती है? उसकी एसआई यूनिट होती है केल्विन। तो अब हमारे पास एक ये है कि हमारे पास सेल्सियस है और फ़ारेनहाइट है। तो अब जैसे कि जो बुखार हो, जो हमारा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर होता है वो सेल्सियस में तो होता है लगभग लगभग ninety eight point six Celsius. वहीं अगर फ़ारेनहाइट में देखें तो लगभग थर्टी सिक्स के लगभग होता है। तो अब इन दोनों के बीच का जो ये जो रिलेशन है वो हम कैसे निकालेंगे? तो रिलेशन निकालने के लिए ना एक फॉर्मूला होता है। तो सेल्सियस टू फ़ारेनहाइट के लिए फॉर्मूला होता है F is equal to nine upon five Celsius plus thirty six plus thirty two sorry. तो अब हम, हमें कोई अगर हमें पास कोई सेल्सियस में कोई टेम्परेचर है तो हम उसे फ़ारेनहाइट में तो ईजिली इस इस फॉर्मूले से निकाल लेंगे, बट अगर वही चीज़ अगर हमारे पास कोई फ़ारेनहाइट में है तो उसे सेल्सियस में कैसे कन्वर्ट करेंगे? तो उसके लिए हमें इस फॉर्मूले को थोड़ा मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो जो यहाँ पे जो प्लस में थर्टी टू है उसे इधर लेके आएंगे तो माइनस का थर्टी टू हो जाएगा, equals to nine upon five Celsius. तो अब ये नाइन अपॉन फाइव है, अब जब हम इसकी, इसके अपॉन में वन लेट करके क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन तो नीचे चला जाएगा और ये फाइव आ जाएगा ऊपर मल्टीप्लाई में, क्योंकि यहाँ डिवाइड में तो मल्टीप्लाई में जाएगा। तो एफ माइनस थर्टी सिक्स का मल्टीप्लाई होगी फाइव से अपॉन नाइन। अब ये बन गया हमारे पास सेल्सियस का फॉर्मूला।
तो अब इस टॉपिक से ना एक क्वेश्चन बनता है कि ऐसा कौन सा टेम्परेचर है जहाँ पे सेल्सियस और फ़ारेनहाइट दोनों इक्वल होते हैं, क्योंकि हमने अभी यहाँ पे देखा कि दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। मतलब हमें सेल्सियस को निकालने के लिए फ़ारेनहाइट के साथ इतना सब कुछ करना पड़ेगा, तब जाके सेल्सियस पता चलेगा। तो ऐसा कौन सा एक कोई एक बेसिक टेम्परेचर जहाँ पे सेल्सियस और फ़ारेनहाइट बिल्कुल सेम होते हैं, तो वो है माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस। अगर माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस में जो चीज़ सेल्सियस में है वही चीज़ वहाँ पे उसी टेम्परेचर पे फ़ारेनहाइट में भी वही होगी। सबसे पहले हम इसे सॉल्व करके देखते हैं। तो सी अपॉन मतलब Celsius, one minute, Celsius upon five equals to Fahrenheit minus thirty two upon nine, जो कि हमारा फॉर्मूला है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम सेल्सियस की वैल्यू डालते हैं यहाँ पे। तो सेल्सियस की वैल्यू है माइनस फोर्टी अपॉन फाइव, तो फाइव एट जा, जो कि कट गया फोर्टी। अब ये तो यहाँ पे ऊपर है, अपॉन इसके वन मान सकते हैं, माइनस एट अपॉन वन, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, एट नाइन जा seventy two equals to F is equal to thirty two, F sorry sorry F minus thirty two. तो जब हम माइनस के थर्टी टू को इधर लेके जाएंगे तो जाके यहाँ पे प्लस का थर्टी टू हो जाएगा, और जब हम seven thirty seventy two minus का और उसमें प्लस करेंगे थर्टी टू, तो वो हमारा बैठेगा माइनस का फोर्टी। तो यहाँ पे फ़ारेनहाइट जो माइनस फोर्टी आया है और सेल्सियस जो हमने पहले से माइनस फोर्टी लिया था, मतलब अगर हम माइनस के फोर्टी डिग्री सेल्सियस को इक्वल है माइनस का फोर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट। तो मेन की हमारे जो बॉडी का टेम्परेचर होता है वो कितना होता है, सेल्सियस में हमारा बॉडी का टेम्परेचर होता है thirty seven degree Celsius, Fahrenheit में हमारी बॉडी का टेम्परेचर होता है thirty eight degree point six Fahrenheit. अब कैल्विन, हमें मोस्टली तो हमें इसका कुछ यूज़ नहीं होता, मोस्टली लैब्स में इसका यूज़ होता है, बट अगर हमें कोई चीज़ बोल दिया जाए कि कैल के चीज़ सेल्सियस में है और फिर इसे कैल्विन में चेंज करो, तो हमें सिर्फ उसमें वन ट्वेंटी थ्री ऐड करना है और देन वो हमारे पास कैल्विन में आ जाएगा। जैसे कि हमारे पास ये टेम्परेचर था, हमारा बॉडी टेम्परेचर जो कि थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस होता है, तो हम उसे वन ट्वेंटी थ्री में अगर हम ऐड करें तो हमारा आएगा थ्री हंड्रेड टेन, जो कि हमारा कैल्विन में टेम्परेचर होता है हमारी बॉडी का। तो अभी हमसे मतलब मोस्टली होता है कि कुछ रिएक्शंस होती है जिनको बोलते हैं कि रूम टेम्परेचर में रिएक्शन है। तो रूम टेम्परेचर बेसिकली होता कितना, तो रूम टेम्परेचर होता है ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस। अब टेम्परेचर you measure करने के लिए हम कॉमन कौन सा ऐसा कॉमन इंस्ट्रूमेंट है जो टेम्परेचर मेज़र करने के लिए यूज़ करते हैं, तो होता है थर्मामीटर। अरे थर्मामीटर के अंदर कौन सा कौन सा मेटल होता है मतलब कौन सा धातु होता है जो उसमें यूज़ किया जाता है थर्मामीटर में तो वो होता है मरकरी। थर्मामीटर के अंदर मरकरी होता है, सबको पता होगा। जो मरकरी होता है ना, वो एकदम चांदी की तरह चमकता है और गर्म होने पे वो एकदम फैलने लगता है, जिसकी वजह से टेम्परेचर में जैसे ही हमारे बॉडी का टेम्परेचर होता है तो वो जैसे कि कुछ इस टाइप से बोल सकते हैं हम टेम्परेचर को। यहाँ पे अलग अलग रीडिंग्स लिखी होती हैं। तो जैसे मरकरी में जैसे ही हमारी बॉडी का हीट पता चलता है उसे तो वो एकदम ऊपर की तरफ चढ़ने लगती है। इससे पता चलता है कि एग्जैक्ट हमारी बॉडी टेम्परेचर कितना है, क्योंकि जैसे ही मरकरी को हीट मिलती है तो वो फैलने लग जाती है, स्प्लिट होने लगती है। मोस्टली मरकरी हमें सिर्फ लैब्स में यूज़ होती है, क्योंकि मरकरी हमारे कॉमन लाइफ में हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है मतलब क्योंकि मरकरी अगर किसी ने भी गलती से इंजेक्ट कर लिया अपनी बॉडी के अंदर तो उससे हमारे सारे बॉडी ऑर्गन्स डैमेज हो जाता है। तो इसलिए मरकरी बेसिकली हमें कहीं मिलती नहीं है, सिर्फ वो लैब्स में मिलती है मरकरी। Thank you.